हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस PARTIAL DIFFERENTIATION के ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट आखिरी सेशन में, जहां पे इंप्लिसिट फंक्शन की शुरुआत हमने प्रीवियस सेशन में कर दी थी। आज उसका पूरा खात्मा करेंगे, पूरा बेहतरीन एग्जाम्पल आज आपके सामने लेके आने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं हैशटैग सब आ जाओ के साथ, और आपकी मोहब्बत वाली लाइक बनती बनती है, प्यारी प्यारी शेयर बनती है, और पकड़ पकड़ के वाली सब्सक्राइब तो एब्सोल्युटली बनती है। उसके साथ साथ व्हाट्सएप की कम्युनिटी है हमारी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है। टेलीग्राम चैनल जरूर जाके ज्वाइन करिए और इंस्टाग्राम हैंडल इस नाम से है, जरूर जाके सर्च करिए, या फिर लिंक तो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है ही। तो चलिए शुरू करते हैं एक बेहतरीन सवाल के साथ, लेकिन उसके पहले आपको रिमाइंड करवा देना चाहता हूं, इंप्लिसिट फंक्शन मतलब होता क्या है। इंप्लिसिट मतलब सब साथ में घुल मिल के रहने वाले। कम ऑन, हाथ आगे लाइए, एक बार दोहराते हैं, सब साथ में घुल मिल के रहने वालों को क्या कहते हैं? इंप्लिसिट कहते हैं। तो चलिए क्वेश्चन है आपके पास जनाब, if u is equal to, if u is equal to x log of ah, x log of xy, x log of xy, where, where x cube plus y cube plus 3xy is equal to 1। ये एक फेमस यूनिवर्सिटी है, उसमें बिल्कुल पूछा गया क्वेश्चन मैं आज आपके सामने लेके आया हूं। Find du by dx। Uh, complete derivative आपको पूछा है, पार्शियल नहीं है, लेकिन इस कंप्लीट derivative को फाइंड आउट करने के लिए पार्शियल की हेल्प लगेगी लगेगी। At x is equal to 1 and y is equal to 1, ऐसा उन्होंने कहा है। ठीक चल रहा है, ठीक चल रहा है। अब देखिए जनाब सीन क्या है यहाँ पे, सीन क्या है मुझे बताइए। U is equal to क्या है यहाँ पे, f of x comma y है ना। देखो ना, u किसका फंक्शन है, x का भी है और y का भी है, इग्नोर मार के नहीं चलेगा, लेना पड़ेगा। ओहो, which is nothing but what, x log of x comma मतलब x into y, ये वो फंक्शन है। अब मुझे अगर du by dx find out करना है तो y को नजरअंदाज करके नहीं चलेगा, y को लेना पड़ेगा। क्या बोला, y को लेना पड़ेगा। तो चलिए जनाब, हाँ देखो u किसका फंक्शन है, x और y का है। हाँ जी, x और y का है। अब मुझे जाना x के पास ही है, मतलब मैं डायरेक्टली डेबा u by डेबा x तो कर ही सकता हूं, और Into d x by d x भी करा सकता हूँ। मतलब x का derivative with respect to x तो वो वन ही बनने वाला है, वो तो निकलने ही वाला है, चिंता मत करिए। प्लस मैं डेबा u by डेबा y की तरफ जा सकता हूँ और into d y by d x कर सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो है ये बिल्कुल y will be the function of x हो सकता है, या आप डायरेक्टली इम्प्लिसिट फंक्शन का कॉन्सेप्ट अप्लाई करके इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, अब देखते हैं this equation can be written as डेबा u by डेबा x, क्योंकि dx by dx will become completely one plus डेबा u by डेबा y into dy by dx यहाँ पे बन रहा होगा। ओके ओके ओके, चलिए तो यहाँ पे सीन क्या होगा। अब इक्वेशन नंबर वन क्या है हमारा, इक्वेशन नंबर वन मतलब ये मेरा गिवन वाला, हाँ गिवन वाला, तो u is equal to क्या है, x log of x into y है। तो चलिए डेबा u by डेबा x करते हैं differentiating u partially with respect to x, partially with respect to x। ये x का फंक्शन है और ये log भी तो x का फंक्शन है, तो यहाँ पे यूज होगा u into v rule की कहानी। तो सब जानते हैं, सब जानते हैं, चलो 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 मचाते हैं शोर चारों ओर। कम ऑन एवरीबॉडी। x को जैसे वैसे रखा, log का बना one upon x y into x y का derivative with respect to x partially, तो ये सिंपली बनेगा y plus यहाँ पे log ऑफ एक्स वाई को जैसे वैसे रखा, x का derivative यहाँ पे बन रहा है वन, तो यहाँ पे ये y y कटा, x x कटा, ओहो सब कुछ तो कटा बाबा जी, तो ये वन बन चुका है। क्या बन चुका है, वन बन चुका है। तो that is one plus log of x y. ठीक है, तो ये बेहतरीन तरीके से इक्वेशन नंबर टू हमारा बना। कौन सा वाला इक्वेशन नंबर टू बना, ओए होए होए। अब विथ रिस्पेक्ट टू y करते हैं इसको पार्शियली, हाँ पार्शियली। U को पहले लिखो, u क्या है, x log of x y, ये गिवन है ना हमारा। ठीक है, इसको विथ रिस्पेक्ट टू y करते हैं पार्शियली। चलिए, तो ये क्या बनेगा, x जैसे वैसे log का बनेगा वन अपॉन एक्स वाई और y का विथ रिस्पेक्ट टू करना है पार्शियली, तो ये बन रहा होगा x। तो ये x x कटेगा, हाँ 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 हाँ, यहाँ पे बनेगा x अपॉन y। क्या बोला, क्या बात है, समझ गई समझ गई। ये हो गई हमारी equation number two. Equation number one समझ गया, टू, हाँ टू तो ऑलरेडी हमने कर दिया ना, तो ये इक्वेशन नंबर थ्री हो गई। वन टू थ्री सारा सब कुछ मिल चुका है। ऑल्सो ऑल्सो एक इक्वेशन आपको दिया है, देखो देखो देखो, x cube plus y cube three x y, आ चलो चलो चलो, x cube plus y cube plus three x y which is equal to one, आ हा हा। देयरफॉर डिफरेंशिएटिंग, ये पूरा करेंगे, differentiating y with respect to x, ये पूरा करेंगे, ठीक है, पूरा करेंगे। तो यहाँ पे देखिए थ्री एक्स स्क्वायर बनेगा प्लस प्लस वाई क्यूब का three y square into d y by d x बनेगा प्लस थ्री। अब विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करना है, वाई का करना है, मतलब एक्स और वाई दोनों भी फंक्शन लेना पड़ेगा। X into d y by d x plus y into one हो जाएगा, क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं। और वन का तो मैंने डायरेक्टली जीरो लिखा। ओए मेरे हीरो, समझ गया जीरो कहाँ से आया? ओहो समझ गया सर, समझ गया। इन सारी टर्म्स में से कम ऑन एवरीबॉडी एवरीबॉडी, इन सारी टर्म्स में से थ्री को तो मैं कॉमन निकाल सकता हूँ। थ्री को कॉमन निकाला आ, तो लाइफ झिंगा लाला। आहा हा, थ्री को कॉमन निकाला तो लाइफ झिंगा लाला, क्योंकि टर्म तो कम हो गए ना। आ, तो इसी में खुशी मनाओ। कम ऑन बाबा जी, कम ऑन एवरीबॉडी, टर्म तो ये ज़ीरो हो गई। अच्छा थ्री को उस साइड पे एडजस्ट करा दी तो ज़ीरो अपॉन थ्री, तो वो भी तो हीरो होगा मेरे लिए, वो भी तो ज़ीरो होगा। हाँ कड़क वाला, कड़क वाला। तो ये एक्स स्क्वायर है ना, इसमें d y by d x नहीं है, इसमें भी नहीं है, तो इनको साथ में रखेंगे। जिसमें d y by d x है उनको कॉमन निकालेंगे, ब्रैकेट में बचेगा y square plus x which is equal to zero. Therefore d y by d x, देखो आप बड़ी प्यार से लगन से इसके पास देखो, x plus y square which is equal to ये वाली पूरी टर्म उस साइड पे एडजस्ट करा दी तो that will become minus of x square plus y. क्या बात है, क्या बात है, मैं इधर ही लिखूंगा। बाबा जी लाइन बड़ी स्ट्रेट मारते हो आ, बचपन से। <laughs> चलो चलो चलो, तो यहाँ पे d y by d x मिला which is equal to minus of x square plus y upon में बनेगा एक्स प्लस वाई की स्क्वायर। आ टेंशन नहीं है, at x is equal to one and y is equal to one, इसके लिए निकालने का है ना। आ, तो d y by d x check करियो, चेक करियो कितना बन रहा है d y by d x. हाँ तो सब में डालना पड़ेगा बाबा जी, बिल्कुल सब में डालेंगे, पर पहले d y by d x थोड़ा खतरनाक लग रहा है, उसको सॉर्ट आउट बनाते हैं, क्या बोलते हो? एब्सोल्युटली सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे माइनस ऑफ वन का square one plus one upon one plus one, ओए होए होए बाबा जी, तो ये माइनस टू अपॉन टू हो गई, मतलब माइनस वन हो गई। तो d y by d x मुझे मिल चुका है। देयरफॉर डेबा you by डेबा एक्स नहीं नहीं नहीं, d u by d x पूछा था, d u by d x, आ डेबा क्यों आ रहा है, डेबा के साथ स्पेशल प्यारे बाबा जी तो आना तो बनता है। <laughs> चलो चलो, डेबा you by डेबा x into one था। मैं इस इक्वेशन की बात कर रहा हूँ जनाब, मैं इस इक्वेशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो प्लस यहाँ पे क्या बनेगा, डेबा you by डेबा y into d y by d x. सारे वैल्यूज को हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते हैं, सब कुछ आपके पास अवेलेबल है। डेबा you by डेबा x equation number one से हमें पता है one plus log of x y, तो वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ one plus log of x y. उसके साथ साथ प्लस डेबा you by डेबा वाई हमें पता है इक्वेशन नंबर थ्री से, that is x upon y. And Baba ji d y by d x का तो आपने मैटर ही सॉल्व कर दिया, तो ये तो माइनस वन डायरेक्टली लिखा। ओहो हो, at x is equal to y is equal to one, आ तो ये वैल्यू डालने के बाद चेक करेंगे क्या मिलेगा, d u by d x which is equal to one plus log of one into one, आ तो वन ही plus one upon one into minus one. बाबा जी तो यहाँ पे d u by d x log one होता है जीरो। जब आपके पास कैल्सी है तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, कैल्सी में डालने का, गलत नहीं करने का, नहीं तो इतनी सारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। कैसे? ऐसे। ओके, तो one plus log zero, log one zero, आ तो ये बनी माइनस वन। वही बाबा जी तो ये डेबा you by डेबा x तो जीरो बन गई। ओ हो हो, यही है मेरा फाइनल आंसर, क्योंकि वही मुझे कैलकुलेट करने पूछा था। तो इसको बोलते हैं इम्प्लिसिट की कहानी, क्योंकि यहाँ पे देखो u is a function of x y, but x और वाई का एक और इक्वेशन हमें दिया था, और इसी इक्वेशन को कहा जाता है इम्प्लिसिट फंक्शन। समझ रहे हो? तो ये है एब्सोल्यूट वाली कहानी इम्प्लिसिट फंक्शन की। इसके और खतरनाक सवाल जरूर आने वाले हैं इस चैप्टर के, लेकिन उसके पहले बाबा जी को मोहब्बत वाली लाइक और प्यारी प्यारी शेयर की जरूरत है। फटाफट से शेयर कर दीजिए, आपका प्यार दिखाइए। आपके साथ हम मिलते रहेंगे कल परसों और आगे आने वाले सेशंस में। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.